न्यू फैमिली यहां पर हमें सेलेक्ट करना है मैट्रिक जैनरिक मॉडल पैटर्ण बेज्ट हमने इसको सेलेक्ट किया ओपन किया अपन करने के बाद हम यहां आगे अब सबसे बहले तो यह जो पैनल है आपको पूरा आप इसका साइज सेट कर सकते हो तो आप इसका size select कर सकते हो कि आपको कितना रखना है जैसे उस case में हम ले सकते हैं उसने 1 meter by 1 meter का size दिया है आप उसे changes कर सकते हो अपने size के according जो भी आपको panel के size रखने है यह size overall का हुआ के नीच वाले का है यह वाले जहां हमारा sketching बने का अब यहां जैसा भी हमें pattern करना है create random उस pattern की condition यह है कि pattern बनाने के लिए आपको sp line यूज़ करना होगा क्योंकि हर एक line one by one अलग sketch की तरह count होगा अब sp line बनाने की condition क्या होती है दो point select करते हैं तब जाकर एक sp line create होता है just for an example आपको sp line बनानी है तो sp line बनाने के लिए तरीका यह है आप बताएंगे पहला point और दूसरा point sp line बन गई क्योंकि straight रखना है इसलिए एक sp line बन गई सेम इसी तरह हमने sp line लिया एक बार में दो points को define किया ठीक है सब इसके चीज़ इधर बनी नहीं है हमारी अब जहां भी मतला जैसे प्रोफाइल बनानी उसके लिए पॉइंट्स डिकंसिडर कर सकते हो कि मुझे स्वीप वन वाइवन लेगा ना वह एस्पी लाइन की एक प्रोफाइल काउंट होती है सिंगल लाइन नहीं काउंट हो रही है अब जहां भी मतला जैसे प्रोफाइल बनानी उसके लिए पॉइंट्स डिकंसिडर कर सकते हो अब यह तो मिड़् पॉइंट हो गया अब मालने चाहिए आपकी कंडिशन कुछ ऐसी आ जाए कि इस पॉइंट से मुझे एक जाना है तो इसकी कंसिडर जिए कैसे होगा एक पॉइंट लगा दो फिर उस पॉइंट को सेलेक्ट करो पॉइंट को सेलेक्ट करने के बाद यहां देखो बिगिनिंग से आ रही है हमने बोला कि यार हमें एंड से देनी है यहां 300 अचाई यह परसंटेज में ले दा इसका अदला देखो 0.2 कर दो पहले देख लो किसके पास आ रहा है तो बिगिन एंड यह वाला है फर्स्ट पॉइंट जब हमने एस्पिलाइन बनाया उसके लिए क्योंकि एस्पिलाइन अलाग अलाग बन रही है न तो मतलब पहला पॉइंट स्टार्टिंग और दूसरा एंड पॉइं एस्पिलाइन तो बन सकता है हम बिल्गुल ले सकते है अब एक रेफरेंस के लिए अगर हमें सेंटर से कनेक्ट है करना हो सबको पैटन बनाने के लिए तो वह कंसिडरोईशन चीम्चन लिने के लिए हम लेफरेंस लाइन ही बनाते है तर लेफरेंस लाइन ही पा फॉइंट को किवाक्शारा JA पॉइंट चूजी नहीं नहीं, जो उपसब से उपर है बॉक्स में लाइन उस कर लें, यह तो कंसिट्रेशन दिया जा पता है चालो जी, आपकी तसली कर देते हैं, लो जी, लाइन लिया हमने, लाइन भी निडारेक्ट पिक कर रहा है, ना पॉइंट असफिलाइन कर रहा है, पॉइंट इसना आप निगर, ना ने यह बनाया, ताकि इसके मिड़ बर में यह प्लेस कर रहा है, एक पॉइंट रसपे में चज़ोर हो थी नहीं, दिया सिपाई, यह तो ऐसे ही आजाता है जिस पॉइंट पे आपको पैटरन बनाना है जिस शेप का भी, वो शेप आपको उस पॉइंट पे वर्क्पे बनाने के बात बनाने के बात बनाने पकिए मतलब जैसे यह है इसके लिए एक वर्क प्लेन यहां है अगर मुझे इस पॉइंट पर वर्क प्लेन से इसकेच बनाना है तो मुझे यहां वर्क प्लेन बनाना पड़ेगा वर्क प्लेजर इसे वोगे यह जाएंगे और जाकर आप उस पॉइंट को स्लेक्ट करेंगे तो उस पर वर्क क्लिक करो अभी तो बाई डिफॉल्ट देखो यह वर्क प्लेजर न बनिया आप का उसी पॉइंट पर आगे न सेंटर आ लिए अब अगर मैं कोई एक sketch बनाता हूं तो वो मैं उस point पे बना पाऊंगा देखा क्योंकि मेरा work plane वही है समझा है कि इसलिए हम बना रहे थे अब यह जो work plane बना है तो ऐसा एक्स जारा उसके perpendicular बनेगा बिल्कुल बस midpoint है उसके perpendicular जाएगा जो यह line आपने बनाई ना एक SP line जिस पर पॉइंट है तो जब point पिक करोगे वह उस line के perpendicular आ जाएगा जहां आप cross section बना पाएगी और यहां हम लेते हैं चलो profile थोड़े अलग सी प्रोफाइल प्रोफाइल पर जाएगा यह क्रोस सेक्शन यह एक पाथ दोनों को सेलेक्ट करो यहां जाओ solid form एक solid में convert कर देगा सेम इसी तरह हर प्रोफाइल पर जाएगे sketch बना आए तो आसान यही है के काम करो रेक्टेंगल का बता नहीं center point चूज करेगा कि नहीं करेगा मुश्किल है यह एक corner ले जाएगा फिर हम इसका center ढूणना पड़ेगा कि बहुत मस्किल हो जाएगा फिलाल एक काम करो सरी किल चूज करो यहां ले लेते हैं 30 तुकि diameter तो 60 हो जाएगा ना इस वर प्लेन का काम हो गया फिर set वर प्लेन पर किलिप करते हैं इस बार इसे ले ले लेते हैं को इतरा आगिया ना ठीक है 30 mm लिया ना अब जो यह प्रोफाइल्स हमने यहां के ले ली आए यह इसपर्प यह इस पर यह इस पर यह इस पर यह हैी परेटा मॉलियंस कहा प्रोपर जॉइन होता है जैसे मॉलियंस है मॉलियंस तो जब टच करते हैं इसलिए बार वाला 30 लिया है अंदर वाले को हम थोड़ा 20 ले लेता है ये इस पर इस बाकी चीजे भी पता कभी जाएंगे और अब इसके लिए हमें एक और पॉइंट जाएंगे मिल जाते हैं एक पॉइंट पर जाकर के प्र से हुआ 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 है जैसी इस तो एक जूरी की उप अबरा है अि तो जिसके लिए आठ्यार करें दो यह भी गट्रेंट से दिखा रहा है तो इसके पर प्रेंट के दर अगर हम गट्रेंट सेट करना होगा यह पॉइंट तो कहीं भी बना सकता है तो प्रफाइल तही होगी तो भराव सा राको मैं वही जा रहा है एक जेक्ट भराव मैं राको कि भी जाव बना सकते है बना सकते है इसाहर मैं धूदिए तो इसको अगला कि एड़ाइल भी जीका रहा है वी यह लुदी की को भी एगाभ क्वेवा भी टा है यह भी बना सकते है कर दो कर दो हिए भूद, व घला नहींगा नहीं जो करोदूद। यजी कर दो तो GPD-KD-KD-KD कर दो कि एका भूद, गजी एकड़ मिध कर दो कर। दो नहींदी इजा खाए। यजी का फिए एकड़ जारे हिए एक पानला है यिए जाया हुद। अब इस पैनल को कोई प्रोजेक्ट भी खोल लेते हैं साथ साथ अगर उसकी कंसेटरेशन के इसाथ से बैक पैनल कर्टेन वाल का बनाना है तो लेविल वन से लेविल डू हाइट कितनी है हमारे पास चार अजाल ये लेंथ ले ले लेते हैं हम आड अजाल को ये कर्टेन वाल वनादो जिससे 1000 का एक शेक्जाड साइज छो जाए स्टोर फर अवारे बनांबत स्कूइब करके edit type में जाता है इस पेसिंग को maximum नहीं fix कर देता है na distance इसको त्रिडी में दिखा यह हमने किया थाउजन वाई थाउजन का अब उसने बोला कि यह मुलियन्स को ही अगर अब सपोर्ट फ्रेम आपको यूज करना है अब सपोर्ट टाउजन वाई थाउजन नहीं ऐसा भी हो सकता है 4000 वाई 4000 की सपोर्ट हो चार पीसी का एक सपोर्ट एक साथ ऐसे लगाया जाए रिक्वार्मेंट हमारे पैनल की पीछे की सपोर्ट की जो हो सकती है तो 2000 by 2000 यह नहीं कि सेम स्केल पर बढ़ा है चोटा करना है आपको ऐसे नहीं कर सकते हैं आप एक को 1500 कर दें और एक को 1000 कर दें हमारे पैनल का साइज है स्क्वाइर है तो स्क्वाइर शेप में ही इनके साइज होने चाहिए 2000 by 2000 हो सकता है 4000 by 4000 हो सकता है तो उसी मलिंटिप्रश ऑज़िगी अब अगर पैनल की किसी साइज को आपको चाहिज करना है तो पहले मोलियन का स्टेंडर्ड साइज बना दो अलग से मोलियन्स में जाओ और एक्टेंगल को स्यट करो अगि्द टाइप इसको टुप्लिकेट करो जो भी आपको size बनाना है, अब आपको अगर size बनाना है, thickness 50 रखो, और depth को change करना चाहूँ अगर आप, 150 को कितना करो, 400 को more than जा करो, तो 50 by 300 कर देते हैं, 300 भी बहुत है, तो thickness हमें कितना ही चाहिए, 300, यह तो 50 रखा, तो यह तो 25-25 ही रहेगा दोनों साइड में, apply, okay, aluminium है, चाहें तो MS कर देना, अब हम यहाँ आते हैं, इस curtain wall को select करते हैं, edit type में जाते हैं, यहाँ तो नीचे 50 by 150 के लगे हुए हैं, हमें इसकी जाब कौन सा करना है, 50 by 300, एक ही बार में सारी change जाएगे, वो 1 by 1 select करना and all, उसमें उसमें बहुत टाइम लग जाएगा है, पतला का सुबर से शाम होगी, पैनल मुलियंस को change करने मे यह तो एक support की तरह गाम करेगा पीछे, तो इसमें क्या करो, आप एक और चीज कर लो, glaze, इसमें glaze लगा है और नहीं के लगा है, डिपेंड करेगा, अगर खाली framing चाहिए तो none करके छोड़ देना, यह खाली हो जाएगा, केवाल frame बचेगा, देखो, none के निवाब बचेगा curtain final था हुने none कर दिया, एक को select करो, से press करो, और unpin तो सब होई गया हो में, उसकी जगा यहाँ से empty कर लेना, ऐसे ही करना पड़ेगा खाली अगर आपको खेवल frame बनाना है, अब हमें यह जो आपने family component बनाया, family threes का नाम है, इसको हम लोड़ कर देते हैं, अभी close नहीं करते हैं, लोड़ करके छोड़ देते हैं, family three component अवारे इसके अंदर लोड़ हो गया, जब यह यहाँ लोड़ हो गया, अब इसके आगे की side लगेगा न वो फसाड, तो उसको फसाड को लगाने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक mass बना करें, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, वही component अपना model in place, यहाँ है, या massing and site में जाएए, यहाँ से in place mass करिए, ओके, एक line, हमने consider की, यहाँ से, इस line को select किया, यहाँ से जाके इसे solid, 30 में जाएंगे, इसकी height, हमने चार मिटर की height रख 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 रहे हैं, अच्छा, हमने इसे level defined नहीं गया था, इसकी height का है, यह 8 मिटर की height रख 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 रख, पूरा करते हैं, आप 4000 पी चाहो तो 4000 पी रख सकते हो गई कानी है, अब यह जो हमने बनाया, इसको select करके divide करेंगे, surface में, surface में divide किया, इसको, surface में divide करके, फिलाल आ गया no pattern, हमने बोलो, हमें distance fix करनी है, इसकी, कितने पर, जितने का हमारे panel का size है, बन गया, अब उसके बाद हम यहाँ जाएंगे, हमें कौन सा pattern यूज़ करना है, जो हमने load किया, उसको हमने select कर दिया, जो हमने जान बूच कर लिया था, हम move करके रखर सकते हैं, कि लिए अजब का थेज़ नहीज के रखर सकते हैं, जब उसके लिए लास ह calam यप UCUS के था लिएence नहीं गया है अ pok recommended कि इसकी फिनिशिंग के लिए इसका मितलों वही कुछ सोचना पड़ेगा मुझे जादा बेटर हो सब्सक्ता है जाज जैसे कि उसमें आधा आधे में फिनिशिंग रखेंगी न जी अगर हम यहां सीज प्रा करके हमारा वर्क प्लेन विदा सेट होना जी है देविल वन पे ही सेट होना जी है कैई हूँ Mostchi, कि जाए जाओ ड्ता, यहाँ सब्सक्षाइ अएरिज सब्सक्राइब और बादिए अगर एफ इंदे करने हैं तो बिसकली फसाड को पैरामेट्रिक करने के लिए हमने ये चेंजिस किए हैं इसकी पुद्स के सरे लएक प्रूफायल करना है उसके लिए दुख्टिवाने प्रॉफायल चीज़ते हम नहीं आई है बना रहे हैं, उनकी सारी डिस्टैंच वहां, कहा हो बना, हम किसी चीज को परामिटर बना देगा, ताकि हम जाएकर वायलूस बदल रहे हैं, तो वह बना देगा है है.. वही चीज है.. जैसे हम यहां पर हमने संसी कुरोच पॉइंट से लीए है.. बनाने के लिए points जो लिए थे पहले जैसे for example मैं यह अठा देता हूँ फिलाल कुछ देर के लिए और मैंने एक point बनाया अब इस point को मैंने select किया select करके यहाँ click करके मैं एक parameter define कर दे dimension का और इसको बोल दें कुछ भी distance मैं बोल रहा हूँ इसको यहां पर आकर अदर के अलावा कहीं कोई डामेंशन का ओप्षिन है तो अगर मैं डामेंशन पर किलिक करूँ यह लेगा नहीं अदर शायद यह मैंने डिस्टेंस दिया इसको अब यह वैल्यू वो बन गया पैरामेटर अब अगर मैं यहां पैरामेटर पर जाओंगा यहां अगर मैंने इसको जाकर के 0.5 दे दिया तो यह point center में चला आए अच्छा वहां पहले से point है तो इसको 0.3 कर दो दर पाइंट 3 उसने उधर से ले रिया क्यों इसको select करो क्योंकि यह beginnings है पहला अगर मुझे आपोसिट साइट से यह है तो इधर मैं एंड कर सकता हूँ तो यह इधर से डिस्टेंस लेगा अच्छा एंडिंग पर जाती है यह 7 कर देता है वहीं के वहीं अब इसे हमें पॉइंट से करना पड़ेगा इधर आगया एक्जेक्ट तो एक तरीकर से हर एक पॉइंट को पैरामेटर दे दो जब आप parameter बदलेंगे, यानि कि points की location बदलेगी, points की location बदलेगी, तो यह pattern जो आपने बनाया उन point की help से, वो pattern change हो जाएगा, उनके बीच की distance ही चेंज हो जाएगी, इसलिए बोला parameter. जो जाएगी चेंज हो जड़ीच्च 요र्यच जाएट हैं